अभी रिसेंटली कुछ दिनों से बहुत ही सारे स्मार्टफोन का यहाँ पर मैंने Unboxing कर लिया है, लेकिन मुझे ये लगता है कि भाई मैं 2020 में नहीं जी रहा हूं, मैं 2015 या फिर 2014 कुछ 5-6 साल पीछे जी रहा हूं, क्योंकि यहाँ पर ये जो स्मार्टफोन निकल के आ रहे हैं अभी कुछ ही दिनों से, क्यों ये कंपनियां इतना बकवास क्यों बना रही है मुझे लिटरली पता नहीं, लेकिन मतलब मुझे ऐसा लगता है कि स्मार्टफोन अलग है और प्राइस अलग है, दोनों को मिला के यहाँ पर मार्केट में लॉन्च कर रहे। ठीक उसी तरह यहाँ पर हुआवे ऑनर का यहाँ पर 8s का Unboxing करूंगा और डिटेल में आपके साथ शेयर करूंगा कि यहाँ पर क्या गड़बड़ी है। गड़बड़ी का गड़बड़ी यहाँ पर 2020 में शायद इससे घटिया फोन आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगा और आप भी ये सुन के हैरान हो जाएगा। और जो कोई भी यहाँ पर ऑनर के कुछ भी यहाँ पर सीरीज को यूज करता है तो भाई माफ करना, यहाँ पर बहुत ही बुरा चीज मैं बोलने वाला स्मार्टफोन के ऊपर, क्योंकि आप भी अगर सुनोगे ना लास्ट तक आप भी बोलोगे कि नहीं सच में क्या ये फोन ऐसा है, आप भी 10 बार गूगल करोगे, ठीक है। तो और एक बात मैं आपसे यहाँ पर शेयर करना चाहूंगा, हुआवे तो वैसे भी नाम यहाँ पर बदनाम है, हुआवे ऑनर का कोई नाम बदनाम है, लेकिन यहाँ पर हुआवे का जो ब्रांड है, हुआवे ब्रांड को भाई बहुत ही ज्यादा यहाँ पर बदनामी को झेलना पड़ता है, क्योंकि ये क्या करता है ना, अपने काम से मतलब ना रखते हुए दूसरों के डेटा को यहाँ पर देखता है, दूसरों के डेटा को भाई एनालिसिस करता है, कभी चुराता है, भाई ऐसा क्यों करता है। और आप अगर यकीन नहीं करते तो आप बिल्कुल ही गूगल कर सकते हो। और एक बात बताना था जो कि यूएस में हुआवे कंपनी को तो डायरेक्ट यहाँ पर बैन कर दिया गया था कुछ ही सालों से, यहाँ पर बोला था कि भाई कुछ भी एक्सपेरिमेंट नहीं, 5G network यहाँ पर एस्टेब्लिश करने के लिए यूएस को भी बोला गया था, लेकिन यूएस ने मना कर दिया भाई बिल्कुल भी नहीं। तो इंडिया में भी हुआ था। और ये जो स्मार्टफोन है हाँ वो काफी हद तक बिकते हैं, और ये बात आप बिल्कुल गूगल कर सकते हो क्या है हुआवे का और यूएस का क्या ये फंडा है, ठीक है। तो जल्द से वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। मेरा नाम है Gyanapriya Pradhan और आप देख रहे हो Gyana For Technology YouTube channel because genuine is real. और एक बात भाई, SUBSCRIBE मार के जाना भाई, SUBSCRIBE हम 1000 SUBSCRIBE के पास ये पर पहुंच गए, जल्दी से जल्दी SUBSCRIBE मार दो। यार इस फोन का जो प्राइस है वो मैं आपको लास्ट में बताऊंगा, क्योंकि आप लास्ट तक नहीं देखोगे तो मुझे वॉच टाइम नहीं मिलेगा, और मुझे वॉच टाइम चाहिए क्योंकि मेरा जो चैनल है उसको मोनेटाइज भी करना है, ठीक है। तो फर्स्ट मैं आपको स्पेक्स बोलूंगा और थोड़ा सस्पेंस क्रिएट करूंगा, उसके बाद आपको प्राइस बताऊंगा। और इतना यहाँ पर आप चौंक जाओगे भाई, लास्ट एंड में एक लाइक ठोक के जाना और एक कमेंट भी मार के जाओगे, मैं गारंटी के तौर पर बता रहा हूँ। तो फर्स्ट यहाँ पर बात करता है यहाँ पर कुछ स्पेक्स के बारे में। तो यहाँ पर आपको बॉडी पैनल, तो बॉडी पैनल ऑब्वियसली यहाँ पर एक यहाँ पर बजट रेंज स्मार्टफोन है, तो आप एक्सपेक्ट करोगे हाँ कार्बन फाइबर बॉडी, यहाँ पर प्लास्टिक का फ्रेमिंग, वही प्लास्टिक बॉडी और प्लास्टिक का फ्रेमिंग है, और आगे आपको तो वही आपको ग्लास देखने को मिलता है, थोड़ी आपको प्लास्टिक देखने को मिलेगा। और 146 का इसका वेट है ओवरऑल जो फोन का वेट मैं आपको बोल रहा हूँ। और बैक में आपको वही बहुत ही क्लासिक डिजाइन, बहुत ही पुराना आप डिजाइन कह सकते हो, सिंगल कैमरे के यहाँ पर जो सेटअप के साथ। और इसके साथ यहाँ पर डिस्प्ले में कोई भी यहाँ पर आपको गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन नहीं मिलता फिलहाल, लेकिन इसका जो यहाँ पर जो साइज है फोर, फाइव पॉइंट सेवन इंचेस का आपको नॉर्मल डिस्प्ले मिलता है। और 5.7 इंचेस का अगर आप ये यूज करोगे अभी ना नॉच वाले डिस्प्ले में 5.7 इंचेस बहुत ज्यादा कम होता है, लगभग आप मान सकते हो 4.7 इंचेस का जो पहले फोन आते थे उसी टाइप का आपको लगेगा, क्योंकि यहाँ पर 6.4 या फिर 6.2 ऐसा होना चाहिए था मेरे हिसाब से, लेकिन बहुत ही ज्यादा डिस्प्ले छोटा है मैं कहूंगा। और इसके साथ यहाँ पर जो प्रोसेसर है, आप अगर सुनोगे लिटरली आप हैरान हो जाओगे। प्रोसेसर भाई क्या मतलब ये फोन मुझे लग रहा है कि बहुत दिनों से पड़ा हुआ था गोडाउन में उनके और स्टॉक में से अभी निकाला शायद। प्रोसेसर अगर आप सुनोगे लिटरली आप हैरान हो जाओगे, क्योंकि यहाँ पर एंड्रॉइड 9 प्लेटफॉर्म है और EMUI का प्लेटफॉर्म आपको 9 भी मिलता है और आपको मीडियाटेक हीलियो A22 का प्रोसेसर जो कि 12 नैनोमीटर चिपसेट के बेस है और यहाँ पर octa core processor 2 gigahertz Cortex A53 और आपको यहाँ पर जो जीपीयू मिलता है वो यहाँ पर मिलता है power V R G E eight three two zero, जो कि बहुत ही पुराना जीपीयू है, बहुत ही पुराने फोन पे आते थे, लेकिन अभी के कोई फोन में नहीं आते थे। हालांकि अभी टेक्नो और इन्फिनिक्स के साथ कुछ आ रहा है और मैं तो आपको यहीं पर भी सजेस्ट करूंगा इसी टाइम पर कि आप ये फोन अगर आप सोच रहे हो लेने के लिए तो भाई बिल्कुल बिल्कुल भूल जाओ, ये फोन ना लेते हुए इन्फिनिक्स या फिर टेक्नो के फोन पर चले जाओ भाई, बेस्ट रहेगा। मैंने इसके ऊपर वीडियो बना चुका हूं, अगर आप देखना चाहोगे तो यहाँ पर आई बटन इस साइड या फिर इस साइड आ जाएगा, एंड स्क्रीन में भी डाल दूंगा, डिस्क्रिप्शन लिंक दे दूंगा, जो ही कहीं पर भी देखना चाहोगे भाई बिल्कुल देख सकते हो। और एक बात यहाँ पर बताना चाहूंगा, रैम, तो रैम आपको मिलता है यहाँ पर थ्री जीबी रैम वेरिएंट है और आपको sixty four GB internal storage भी मिलेगा और E M M C support आपको 5.1 मिलेगा, जो कि कोई काम का नहीं है। तो यहाँ पर आपको कैमरेस, तो कैमरेस भाई आप सुन के बिल्कुल अभी के अभी हैरान हो जाओ, क्योंकि यहाँ पर कैमरेस का डुअल कैमरा तो आप भूल ही जाओ, सिंगल कैमरा है और सिंगल कैमरा में कोई भी यहाँ पर स्पेसिफिक कोई भी यहाँ पर फीचर वगैरह भी नहीं है। आप बस यहाँ पर एचडीआर में शूट कर सकते हो, 13 मेगापिक्सल का कैमरा है और एक फ्लैश लाइट है रियर में आपको और मिलता है यहाँ पर one zero eight zero P R thirty F P S तक आप शूट कर सकते हो। और फ्रंट में आपको मिलता है 5 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा और यहाँ पर आप नॉर्मल शूट कर सकते हो और वीडियो का यहाँ पर जो नॉर्मल शूटिंग रेंज होता है वो सेवन ट्वेंटी पी का वन जीरो एट जीरो पी तक यहाँ पर भी नहीं है। यहाँ पर फ्रंट में भी आप वन के शूट नहीं कर सकते हो, बस रियर में शूट कर सकते हो। और बैटरी बैकअप, अब बैटरी बैकअप अगर आप सुनोगे तो भाई बिल्कुल लिटरली आप पागल हो जाओ, क्योंकि आज के टाइम पर मिनिमम आप कितना सोच सकते हो, 3500 या फिर 4000, ठीक है इतना सोचो, लेकिन यहाँ पर 3020, 3020 का यहाँ पर आपको मिलता है बैटरी और यहाँ पर कोई भी फास्ट चार्जिंग सपोर्ट नहीं, कुछ भी नहीं। लास्ट एंड में आपको यहाँ पर मैं बोलना चाहूंगा जो इसका जो प्राइसिंग है, प्राइसिंग लगभग लगभग यहाँ पर 9600 रुपए। आप ही सोच लीजिए, जो मैं यहाँ पर डायरेक्टली आपके साथ शेयर करना चाहूंगा, जो मेरा ओपिनियन है, ये फोन डिजर्व करता है ओनली 4000 रुपए का, क्योंकि यहाँ पर जितने सारे स्पेक्स है मैंने अगर कंपेयर करूं अदर ब्रांड से तो यहाँ पर मैं ऐसा कह सकता हूं भाई 4000 में ये फोन अगर दोगे किसी को वो शायद ले सकता है, लेकिन और कोई भी नहीं ले सकता। और जो यहाँ पर सोच रहे कि यहाँ पर गेमिंग वगैरह करने के लिए, तो भाई लो ग्राफिक्स पर गेमिंग करोगे इतना कुछ यहाँ पर बढ़िया नहीं। और ये जो थ्री हजार एम एच का, तीन हजार एम एच का जो पावर बैकअप यहाँ पर जरा आपको जो बैटरी मिल रहा है वो बैटरी धीरे धीरे यहाँ पर डाउन होता चला जाएगा, आपको सभी को पता है। लेकिन यहाँ इतना कम बैटरी तो दे रहा है भाई, मुझे बिल्कुल नहीं लगता कि 9600 रुपए में आप क्या सोचते हो भाई, कमेंट करना। वीडियो को लाइक ना करते हुए कहीं पर मत जाना। अगर आपने SCRIBE कर दिया, मुझे तो पता है आपने SCRIBE कर दिया होगा, लेकिन साइड में आ रहा जो बेल बटन ना उस पर ऑल देख लेना, क्योंकि ऑल होने पर ही कुछ नोटिफिकेशन जाता है, नहीं तो भाई नोटिफिकेशन वीडियो का नहीं जाता। तो भाई थोड़ा ऑल कर दो जो बेल बटन पे, और जो टेक्नो स्मार्टफोन या फिर इन्फिनिक्स स्मार्टफोन जैसे मैंने आपको बताया, जो कि बहुत यहाँ पर क्वाड कैम का आपको सेटअप मिलेगा, 48 मेगापिक्सल का आपको क्वाड कैम मिलता है वो फोन्स में। तो अगर आप देखना चाहोगे वो फोन्स के बारे में डिटेल में Unboxing वीडियो, तो यहाँ पर साइड में आ रहा होगा या फिर एंड स्क्रीन में आपको यहीं पर भी दिख रहा होगा, साइड में इन दोनों साइड में दिख रहा होगा। तो जल्दी से वीडियो देख लो और जल्दी से मिलते हैं और वीडियो में, तब तक thank you so much for watching this video guys.